हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके यूट्यूब चैनल SS study 2.0 में। तो दोस्तों आज हम देखेंगे इस वीडियो में daily current affairs के most important question and answer जो कि ऑल एग्जाम के लिए। तो दोस्तों जो कि आज 2 मई 2020 आज से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बनेंगे वो इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और हाँ दोस्तों, दो क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका आप कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा उन क्वेश्चनों का। तो चलिए चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर एक देखते हैं क्या देखिएगा। महाराष्ट्र विधान परिषद चुनाव कब होंगे? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आ जाएगा देखिएगा, महाराष्ट्र विधान परिषद चुनाव कब होंगे? तो याद रखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आ जाएगा 21 मई, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर आ जाएगा इस क्वेश्चन का, याद रखिएगा। जो कि दोस्तों महाराष्ट्र विधान परिषद चुनाव 21 मई 2020 को आयोजित किए जाएंगे। तारीखों की घोषणा भारत के चुनाव आयोग ने आयोग से अनुमोदन के बाद की गई थी। महाराष्ट्र के राज्यपाल जो कि बी एस कोश्यारी ने 30 अप्रैल को चुनाव आयोग से अनुरोध किया था कि महाराष्ट्र की विधान परिषद की 9 रिक्त सीटों के लिए चुनाव की तारीख की घोषणा की जाए। तो चलिए चलते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों क्या है। क्वेश्चन नंबर दो देखेंगे क्या है। निम्नलिखित में से कौन सा ब्रांड जल्द ही सैनिटाइजर बनाना शुरू कर देगा? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आ जाएगा देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा ब्रांड जल्द ही सैनिटाइजर बनाना शुरू कर देगा? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आ जाएगा? तो याद रखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आ जाएगा एशियन पेंट्स से, ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर आ जाएगा इस क्वेश्चन का, याद रखिएगा। जो कि दोस्तों एशियन पेंट्स भारत की सबसे बड़ी पेंट निर्माता ने जो कि 1 मई 2020 को घोषणा की कि वह ब्यूरो प्रोटेक ब्रांड के तहत हाथ और सतह सैनिटाइजर बनाना शुरू कर देगी। अगले सप्ताह से सैनिटाइजर बाजार में उपलब्ध कराए जाएंगे, याद रखिएगा। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों क्या देखिए, क्वेश्चन नंबर तीन देखेंगे क्या देखिएगा। एक मई 2020 को महिला और बाल विकास मंत्रालय के नए सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आ जाएगा देखिएगा, एक मई 2020 को महिला और बाल विकास मंत्रालय के नए सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आ जाएगा? तो देखिएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर आ जाएगा अजय तिर्की को, ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर आ जाएगा इस क्वेश्चन का, याद रखिएगा। जो कि दोस्तों अजय तिर्की ने महिला और बाल विकास मंत्रालय में सचिव के रूप में पदभार ग्रहण किया है। वहीं मध्य प्रदेश केंद्र से जो कि उन्नीस सौ सतासी बैच के आईएएस अधिकारी हैं, वह रविंद्र पवार को सफल बनाता है, जो कि 30 अप्रैल 2020 को सेवानिवृत्त हुए थे, याद रखिएगा। चलिए चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों क्या देखिएगा, क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं क्या है। नए आर्थिक मामलों के सचिव के रूप में किसे नामित किया गया है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आ जाएगा देखिएगा, नए आर्थिक मामलों के सचिव के रूप में किसे नामित किया गया है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आ जाएगा? तो याद रखिए किसको, तरुण बजाज को, याद रखिए ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर आ जाएगा इस क्वेश्चन का, याद रखिएगा। जो कि दोस्तों तरुण बजाज ने एक मई दो को नए आर्थिक मामले के मामलों के सचिव के रूप में पदभार ग्रहण किया है। उन्होंने ऐसे समय में कार्यभार के रूप जो कि संभाला है जब मौजूदा कोरोना वायरस महामारी के कारण अर्थव्यवस्था गंभीर तनाव में है। उन्होंने जो कि अतनु चक्रवर्ती को सफल किया है जो 30 अप्रैल 2020 को सेवानिवृत्त हुए थे। याद रखिएगा कौन? तरुण बजाज जी, याद रखिएगा। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, क्या देखिएगा क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं क्या है। 2020 न्यूजीलैंड क्रिकेट अवार्ड की घोषणा के दौरान सर रिसर्च रिचर्ड हेडली पदक से किसे सम्मानित किया गया था? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आ जाएगा देखिएगा, 2020 न्यूजीलैंड क्रिकेटर अवार्ड्स की घोषणा के दौरान सर रिचर्ड हेडली पदक से किसे सम्मानित किया गया था? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आ जाएगा? तो याद रखिएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर आ जाएगा रॉस टेलर, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर आ जाएगा इस क्वेश्चन का, याद रखिएगा। जो कि दोस्तों रॉस टेलर को 1 मई 2020 को न्यूजीलैंड क्रिकेटर अवार्ड के दौरान प्रतिष्ठित जो कि प्रतिष्ठित सर रिचर्ड हेडली मेडल जो कि मेडल से सम्मानित किया गया है, जो कि पुरस्कारों को एक आवासीय समारोह में प्रदान किया गया है। यह तीसरी बार है जब टेलर को पिछले जो कि 10 वर्षों में न्यूजीलैंड क्रिकेटर के शीर्ष पुरस्कारों से सम्मानित किया जा रहा है। याद रखिए किसको? रॉस टेलर को, याद रखिएगा। तो चलिएगा चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, क्या देखिएगा क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं क्या है। महान फुटबॉल चुन्नी गोस्वामी का 30 अप्रैल 2020 को निधन हो गया। उन्होंने भारतीय फुटबॉल टीम की कप्तानी की थी जिसमें निम्नलिखित टूर्नामेंटों में जीत दर्ज की थी तो दोस्त की गई थी। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आ जाएगा? तो देखिएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आ जाएगा, देखिए महान फुटबॉलर जो कि चुन्नी गोस्वामी का 30 अप्रैल 2020 को निधन हो गया। उन्होंने भारतीय फुटबॉल टीम की कप्तानी की थी जिसमें निम्नलिखित टूर्नामेंट में जीत दर्ज की गई थी। तो याद रखिए किसमें, तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर आ जाएगा आपका उन्नीस सौ बासठ राष्ट्रमंडल खेल, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर नहीं दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर आ जाएगा इस क्वेश्चन का, याद रखिएगा। उन्नीस सौ बासठ एशियाई खेल, ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर आ जाएगा इस क्वेश्चन का, याद रखिएगा। जो कि दोस्तों दिग्गज भारतीय फुटबॉल चुन्नी जो कि गोस्वामी जिन्होंने उन्नीस सौ बासठ के एशियाई खेलों की स्वर्ण विजेता टीम की कप्तानी की थी, जो कि दोस्तों इनका निधन 30 अप्रैल 2020 को कार्डियक अरेस्ट से पीड़ित जो कि होने के बाद हुआ, याद रखिएगा। तो चलिए चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे क्या, देखिएगा क्वेश्चन नंबर देखेंगे सात, देखेंगे क्या है। न्यूजीलैंड क्रिकेटर पुरस्कार समारोह 2020 में पुरुषों के एक दिवसीय खिलाड़ी का नाम किसे दिया गया है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आ जाएगा देखिएगा, न्यूजीलैंड क्रिकेटर पुरस्कार समारोह 2020 में पुरुषों के एक दिवसीय खिलाड़ी का नाम किसे दिया गया है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आ जाएगा, तो याद रखिए किसे दिया गया है, तो याद रखिएगा केन विलियमसन, याद रखिएगा।
ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर आ जाएगा इस क्वेश्चन का, याद रखिएगा। जो कि दोस्तों न्यूजीलैंड के कप्तान ने, जो कि कप्तान केन विलियमसन को पुरुषों के एक दिवसीय खिलाड़ी का नाम दिया गया है, जो कि विलियमसन के पास भी बेहद सफल वर्ष था, जो कि क्योंकि उन्होंने आईसीआई जो कि आईसीसी विश्व कप 2019 के दौरान दो शतकों सहित बयासी के औसत में कुल 578 रन बनाए थे। याद रखिए कितने, 578 रन बनाए थे, जिसमें उन्होंने टूर्नामेंट टूर्नामेंट खिलाड़ी का नामित किया गया था, याद रखिएगा। तो चलिए चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे क्या, देखिए क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं क्या, दिल्ली के सभी जिले जो कि दिल्ली के सभी जिले निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में पड़ेंगे? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आ जाएगा, देखिए दिल्ली के सभी जिले निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में पड़ेंगे? तो याद रखिए किस में पड़ेंगे, तो याद रखिए रेड जोन में। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर आ जाएगा इस क्वेश्चन का, याद रखिएगा। जो कि दोस्तों दिल्ली के सभी जिलों को लाल लाल क्षेत्रों के रूप में पहचाना गया है, जो कि जिसका अर्थ है कि मोटे तौर पर वर्तमान प्रतिबंध तीन मई दो हज़ार जो दो हज़ार बीस के बाद भी बने रहेंगे, याद रखिएगा। कहाँ, तो दिल्ली के जिलों में, याद रखिएगा। तो चलिए चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे क्या, देखिए क्वेश्चन नंबर नौ देखिएगा क्या है, किस राज्य सरकार ने कार और जीप जैसे सरकारी वाहनों की खरीद पर साल भर के लिए बैन लगाया? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आ जाएगा, देखिएगा किस राज्य सरकार ने कार और जीप जैसे सरकारी वाहनों की खरीद पर जो कि साल भर के लिए बैन लगाया? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आ जाएगा, तो याद रखिएगा किसने, तो हरियाणा राज्य सरकार। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर आ जाएगा इस क्वेश्चन का, याद रखिएगा। जो कि दोस्तों हरियाणा कैबिनेट ने लॉकडाउन के बीच बसों, एम्बुलेंस, अग्निमस अग्निमन जो कि अग्निशमन और वाहनों जैसे आपातकालीन सेवाओं के वाहनों को छोड़कर कार व जीप समेत सभी नए वाहनों की खरीद पर मौजूदा वित्त वर्ष में पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया है। जो कि राज्य सरकार ने बताया कि अगर नई कार या जीप की, की सख्त ज़रूरत पड़ती है तो वाहनों की जो कि आउटसोर्सिंग जो कि हायरिंग की जाएगी। यह निर्णय मुख्यमंत्री मनोहर लाल की अध्यक्षता में हुई, जो याद रखिएगा, जो कि याद रखिएगा, जो कि दोस्तों मंत्रिमंडल की बैठक में लिया गया था, याद रखिएगा। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, क्या देखिएगा क्वेश्चन नंबर देखेंगे दोस्तों, देखिए क्या अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस यानी कि इंटरनेशनल लेबर डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आ जाएगा, देखिएगा अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस इंटरनेशनल लेबर डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आप कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए, कब, बीस अप्रैल है, पंद्रह फरवरी है, एक मई है, एक जून है, तो कब मनाया जाता है, तो आप कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा इस क्वेश्चन का। तो चलिए चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, क्या देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं क्या, बजट पारदर्शिता और जवाबदेही यानी कि बजट ट्रांसपेरेंसी एंड अकाउंटेबिलिटी में भारत को कितने स्थान पर रखा गया है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आ जाएगा, देखिएगा बजट पारदर्शिता और जवाबदेही बजट ट्रांसपेरेंसी एंड अकाउंटेबिलिटी में कितने भारत को कितने स्थान पर रखा गया है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आ जाएगा? तो याद रखिएगा कितने स्थान पर, तो तिरपनवें, ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर आ जाएगा इस क्वेश्चन का, याद रखिएगा। जो कि दोस्तों यह बजट पारदर्शिता के स्तर पर स्तर को जो कि जीरो से सौ के पैमाने पर मापता है। यह सू, इस सूची में जो कि न्यूजीलैंड सतासी के स्कोर के साथ है, याद रखिए कितने, सतासी के स्कोर के साथ है, जो कि दोस्तों इस प्रथम स्थान पर है। यह सर्वे जो कि यह सर्वे अंतर्राष्ट्रीय बजट पार्टनरशिप जो कि द्वारा संचालित किया गया है। इस सूची में भारत को बजट पारदर्शिता और जवाबदेही के मामले में 117 देशों में तिरपनवें स्थान पर रखा गया है, जो कि याद रखिएगा। तो चलिए चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, क्या देखिएगा, क्वेश्चन नंबर देखेंगे बारह, देखिएगा क्या है, जो कि महाराष्ट्र राज्य की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आ जाएगा, देखिएगा महाराष्ट्र राज्य की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आ जाएगा? तो याद रखिएगा महाराष्ट्र राज्य की स्थापना कब हुई थी, तो आप कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा इस क्वेश्चन का, याद रखिएगा क्या इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो चलिए चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, देखिएगा जो कि दोस्तों कल जो कि क्वेश्चन पूछे थे वो इस इसमें देखेंगे क्या है। चलिए चलते हैं। हाल ही में अप्रैल जो कि हाल ही में अप्रैल 2020 में भारतीय जो कि भारतीय ने निम्नलिखित में से किस देश के लिए जो कि जो कि डॉलर डेढ़ सौ मिलियन विदेशी मुद्रा विनिमय समर्थन बढ़ाया है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आ जाएगा, देखिएगा हाल ही में अप्रैल 2020 में भारत जो कि भारतीय ने निम्नलिखित में से किस देश के लिए जो कि डॉलर डेढ़ सौ मिलियन विदेशी मुद्रा विनिमय समर्थन बढ़ाया है? तो याद रखिए किसने, तो याद रखिए मालदीव, ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर आ जाएगा इस क्वेश्चन का, याद रखिएगा। चलिए चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, क्या देखिएगा क्योंकि दूसरा क्वेश्चन है क्या है, उस क्षुद्र ग्रह का नाम बताइए जो नासा के अनुसार तीन दशमलव नौ मिलियन मील के भीतर पृथ्वी से गुजरेगा। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आ जाएगा, देखिएगा उस क्षुद्र ग्रह का नाम बताइए जो नासा के अनुसार तीन दशमलव नौ मिलियन और जो कि मील के भीतर पृथ्वी से गुजरेगा। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आ जाएगा, तो याद रखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आ जाएगा कौन सा, तो क्षुद्र ग्रह, जो कि याद रखिए क्षुद्र ग्रह जो कि उन्नीस सौ अट्ठानवे ओ आर टू, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर आ जाएगा इस क्वेश्चन का, जो कि दोस्तों लगभग काफ़ी साथियों ने करेक्ट आंसर दिया था। तो चलिएगा दोस्तों हमारी वीडियो आपको पसंद आई होगी तो एक कमेंट और लाइक ज़रूर कीजिएगा, और दोस्तों जो हमारे चैनल पर नए हैं तो एक सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन दबाना न भूलना। तो दोस्तों चलिए चलते हैं, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।